अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आ गई हूँ आप सबके सामने एक और नया वीडियो लेके। तो आज का जो मेरा वीडियो है वो यही टॉपिक पे है कि आप अपने कपड़े के अकॉर्डिंग अपना बेस को कैसे सिलेक्ट करेंगे, कौन सा बेस आपको अप्लाई करना चाहिए। तो चले हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज मैं सबसे पहले थोड़ा कुछ बात बताना चाहती हूँ। कभी भी हम कोई भी कपड़ा जब वेयर करते हैं, कोई भी कपड़ा जब पहनते हैं किसी भी फंक्शन के लिए या किसी पार्टी के लिए, तब तब हमारे दिमाग में यही रहता है कि भाई जैसे मैं रोज़ मेकअप करती हूँ वही बेस लगाना है, वही चीज़ कर लेना है। तो ये करने से मतलब आप एक ही तरीके का बेस हमेशा अप्लाई करते हैं। यहाँ पे आपको बताना चाह रही हूँ कि आप अपने कपड़े के अकॉर्डिंग कैसे अपना बेस को चुने कि भाई आपको कौन सा बेस अप्लाई करना है। तो यहाँ पे मैं कुछ, मैं एक अपना कपड़ा दिखला रही हूँ। देखिए ये मेरा एक कपड़ा है, तो इसका जो दुपट्टा है ये ये दुपट्टा आपको ऐसा है और ये सूट का जो कलर है वो ऑफ वाइट है, ये मतलब एकदम क्रीम कलर में, मतलब ये ऑफ वाइट कहलाता है, ये ऑफ वाइट कलर का है ये कपड़ा। तो
जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे कपड़े में जो मेरे दुपट्टा का जो कलर है इसमें बहुत सारे कलर ऐड हुए हैं। जैसे सारे कलर बिल्कुल लाइट है, कोई भी डीप कलर नहीं है, बिल्कुल लाइट सा कलर है। तो मेरा बोलने का मतलब है कि अगर आप कोई भी लाइट कलर का कपड़ा पहनते हैं या आपका दुपट्टे का भी कलर बिल्कुल लाइट हो और कपड़े का भी कलर लाइट हो, तब आप वहाँ पे अपने रेगुलरी बेस ना लगाएं। वहाँ पे अपने बेस में हल्का सा पिंक कलर ऐड करके, मतलब पिंक फाउंडेशन, बिल्कुल लाइट सा पिंक फाउंडेशन, ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा सा, तो वो सेट मिक्स करके तब जाके अगर आप अप्लाई करेंगे और उसके अकॉर्डिंग आप अपना मेकअप करेंगे ना, तो बहुत ही खूबसूरत आएगा। जो रेगुलरी वाला जो आपका मेकअप होता है, जो आप येलो टोन वाले जो हैं वो अगर रेगुलरी वाले मेकअप करते हैं ना, तो ऐसे क्लॉथ पे आपका मेकअप उतना अच्छा नहीं लगता है जैसा मैं आपको बतलाने वाली हूँ उस पे लगेगा। तो ये बिल्कुल ध्यान रखिए, अगर आपका कपड़ा लाइट है तो आपका बेस चेंज हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे
तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मेरे पास दो फाउंडेशन है। एक है डेली लाइफ फॉरएवर 52 का है और ये मेरा पैक का फाउंडेशन है। पैक का फाउंडेशन तो आप हमेशा देखते हैं, और ये मेरा फॉरएवर 52 का है। तो ये जो फाउंडेशन है ना, इसका शेड है, देखिए इसका शेड मैं बिल्कुल अच्छे से दिखला देती हूँ। ये देखें, ये है ना F L F zero one four है हनी।
ये फोर्टीन शेड है, हनी है। तो इसका जो शेड है ना, ये हल्का सा बिल्कुल लाइट सा पिंक में है, मतलब लाइट सा, बिल्कुल लाइट, ये नहीं कि बहुत ज़्यादा लाइट है, ये बिल्कुल लाइट सा पिंक में है। तो अब आप बोलेंगे तो भाई मेरा तो अंडरटोन वार्म है तो मैं पिंक वाला लगाऊंगी, कूल अंडरटोन लगाऊंगी तो अच्छा नहीं लगेगा। तो आप हमेशा ध्यान दें कि आप जब फाउंडेशन लें ना, तो दो तरीके का फाउंडेशन लें, क्योंकि आपके कपड़े, आपके कपड़े के according आपका बेस को चेंज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अपने कपड़े के according base change करेंगे ना, तो आपका पिक्चर्स बहुत ही खूबसूरत आएगा और आपका लुक भी बहुत अच्छा लगेगा। ये नहीं कि ऐसा कोई नहीं बोलेगा कि भाई क्या क्या लग रहे हो, ऐसा नहीं, ऐसा लगेगा क्या कमाल लग रहे हो, ऐसे बोलेंगे। तो ये
आप चाहें तो ये भी फाउंडेशन परचेस करके रख सकते हैं अपने लिए। जब आपको अपना लुक को चेंज करना होगा, अपना बेस को चेंज करना होगा, तो आप ये भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बिल्कुल अफोर्डेबल प्राइस में, मतलब मैं फिटमी के फाउंडेशन से आपको बतलाऊंगी कि आप कैसे अपने बेस को चेंज करें। यहाँ पे मैं फिटमी का फाउंडेशन ले रही हूँ वन फिफ्टीन। ये जो फाउंडेशन है ना, बिल्कुल गोरे लोगों के लिए है, क्योंकि ये आइवरी शेड में है, बिल्कुल पिंक है। तो आप इस तरीके का कोई भी फाउंडेशन ले ले, पिंक, जिसका शेड पिंक हो, इतना ध्यान देखें, इसका शेड बिल्कुल पिंक है, मतलब ये नहीं है कि वो पिंक से डाउन है, ये बिल्कुल पिंक में आते हैं, जो एकदम गोरे चिट्टे पिंक शेड में होते हैं, जो उन लोगों के लिए होता है ये। तो आप इस तरीके का कोई भी फाउंडेशन ले लें, और अगर आप चाहें तो इससे डार्क कलर भी ले सकते हैं, अपने कलर, अपने स्किन टोन के according आप ले लें। तो और ये जो फाउंडेशन है ना, ये ना ही ज़्यादा येलो है और ना ही ज़्यादा पिंक है, ये पिंक का हल्का सा इसमें टोन दिया गया है। यहाँ मैंने फिटमी का दो शेड लिया है, एक है वन थर्टी, एक है वन फिफ्टीन।
तो देखिए ये शेड है ना, ये शेड को आपको हल्का सा लेना है। ये देखिए ऑलरेडी आ ही रहा है। और ये देखिए बिल्कुल लाइट सा आपको लेना है। और इसके बाद से आपका जो ये पिंक शेड है बिल्कुल लाइट सा, ये ज़्यादा हो गया है, रुकिए हम आपको दिखला रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा हो गया है। इसका शेड आप इतना, एक बात आप ध्यान रखिए, कभी भी आप शेड जब मिक्स मैच करें ना, तो बिल्कुल पहले कम क्वांटिटी में ले, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ना ले, पहले कम क्वांटिटी में ले। देखिए ये है ना, इसको ऐसे ऐसे मिक्स करके देखिए
अब इसे अच्छी तरीके से आप ब्लेंड कर लें। आपको पूरी तरीके से इसको फैला लेना है और अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेना है। हमेशा ये ध्यान रखें, आपको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में पिंक शेड नहीं मिलाना है, आपको बिल्कुल लाइट लाइट शेड मिक्स करना है। आपको जैसा लगे कि नहीं थोड़ा सा और पिंक होना चाहिए तो हल्का सा मिक्स करें, अदरवाइज़ ना मिक्स करें।
और हमेशा जो फाउंडेशन जो मेन रखे वो अपने सेट पे रखे। यहाँ पे देखें मैंने एक हाथ में ज़्यादा उंगली में निकाला था, एक उंगली में बिल्कुल लाइट सा। अगर आपको थोड़ा कम लगता है तो लाइट सा मिला सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लग रहा था इसीलिए मैंने इसमें मिक्स नहीं किया। इसे अच्छी तरीके से आप ब्लेंड कर लें। हमेशा ध्यान रखें कि अच्छी तरीके से ब्लेंडिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छी तरीके से आप ब्लेंड करोगे ना तो बहुत ही अच्छा से इफेक्ट आएगा। और इसके साथ मैं बोलूँ आपको कि अगर शुगर का जो बनाना पाउडर आता है, जो सेटिंग पाउडर आते हैं, वो आप यूज़ करोगे ना बहुत ही अच्छा है, क्योंकि वो ना ही येलो सेट देता है ना ही पिंक सेट देता है, वो बहुत ही अच्छा सेट देता है। जैसा आपका बेस रहता है बिल्कुल वैसा वो शेड देता है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है वो। तो देखिए आप अच्छी तरीके से इसको ब्लेंड कर ले, बहुत ही अच्छी तरीके से। देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लिया, जहाँ जहाँ मुझे थोड़ा पैचेस जैसे दिख रहे हैं उसको मैं अच्छे तरीके से ब्लेंड कर रही हूँ।
कभी भी फाउंडेशन को मिक्स मैच जब कर रहे हैं तो एक बात का दम ध्यान रखें कि आप अपने सेट के according यूज़ करें, अपने सेट से मतलब बाहर ना जाए, आपको अपने सेट के according लेना है। आपका अगर सेट का जो फाउंडेशन उसी में मिक्स करना है, ये नहीं कि आप फेयर में ही फेयर मिक्स करते जाएं तो वो तो बिल्कुल भूत बना देगा। इतना ध्यान दे, अपना सेट के according ले।
बिल्कुल इसी तरह आपको अपने कपड़े के according base बनाना है। और मैं और बता दूं कि अगर आपका कोई डार्क कपड़ा है, मतलब कोई भी जैसे ब्लैक हो गया या से कोई भी नेवी ब्लू टाइप का कपड़ा है और उस पर सिल्वर कलर का वर्क किया है जो मतलब वाइट कलर को थोड़ा सा शो करने लगता है, तो उसमें आप जब अपना बेस लगाए ना तो बिल्कुल लाइट सा पिंक टिंट डालना पड़ेगा, मतलब टिंट नहीं डालना पड़ेगा, पिंक कलर का आपको हल्का सा फाउंडेशन उसको मिक्स करना पड़ेगा, तब जाके जो आपका लुक आएगा ना बहुत ही खूबसूरत आएगा। एक बार आप ज़रूर इसे ट्राई करें और ट्राई करके आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। जब आप अपना ब्लशर भी लगा रही है ना तो उसमें भी लाइट पिंक सा, मतलब बेबी पिंक आता है ना, बिल्कुल वैसा पिंक से आप ब्लशर भी लगाएं। और लिप कलर आप अपने according चूज़ करें, आपको जो कलर पसंद है वह ले। रेड, लेकिन मैं पर्सनली ये करूँ कि रेड शायद अवॉइड करना चाहिए, लेकिन मैं तो नियॉन पिंक लगाती हूँ ये सारे सेट पे, तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरीके से आप भी अपना बेस बनाएं और बेस बना के मुझे ज़रूर बताएं कि आप सबको कैसा लगे। तो आज का मेरा ये वीडियो आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। ये देख लो मेरा लास्ट बिल्कुल मेरे सेट से मिक्स हो गया है, बिल्कुल ये अलग सा नहीं दिखता है। ये ना थोड़ा रुक रुकने के बाद थोड़ा ऑक्सीडाइड हो जाता है और ऑक्सीडाइड होके बिल्कुल आपको परफेक्ट सेट दे देता है। तो मैं देख लें।